hello doston, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ancient and medieval Indian political thought के अंतर्गत आपको एक यूनिट पढ़नी है मनु, और आज के इस वीडियो में हम आपकी इस यूनिट को कवर करेंगे। देखिए दोस्तों, ये यूनिट थोड़ी सी बड़ी है, इसमें कई सारे टॉपिक्स को आपको पढ़ना है, इसीलिए इस यूनिट को हम दो लेक्चर्स में पूरी तरह कवर कर लेंगे। ठीक है, जितने भी टॉपिक्स या जितनी भी चीज़ें आपको इस मनु वाली यूनिट में पढ़नी है उन सभी चीज़ों को हम दो वीडियो में या दो लेक्चर्स में पूरी तरह कवर कर लेंगे। आज ये पहला लेक्चर है, प्लीज़ पूरा देखना। ये पहला लेक्चर अगर आप देख लोगे तो कई सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी। और सबसे बड़ी बात यही है कि जो पहला लेक्चर है वही थोड़ा सा टफ हो सकता है, थोड़ी सी आपको चीज़ें कंफ्यूजिंग लगेंगी, लेकिन समझ में आ जाएंगी। अगर आप वीडियो पूरा देखोगे तो समझ में आ जाएगा, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। और इसके बाद जितने भी लेक्चर्स आएंगे, इस लेक्चर को देखने के बाद आप, आपके लिए जितने आगे के जितने भी लेक्चर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा आसान होने वाले हैं। तो ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस फर्स्ट लेक्चर को अच्छे से देख लोगे तो आगे के जितनी भी यूनिट हैं और जो आगे का ये इसका भी जो नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर आएगा वो भी आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना और सारी बातें यहाँ पे सिलेबस के अकॉर्डिंग की जा रही हैं, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना। इसके साथ ही दोस्तों हो सकता है, आ, हो सकता है एक दो पॉइंट आपको थोड़ा हार्ड लगे, लेकिन अगर आप वीडियो पूरा देखेंगे तो सारी बातें समझ में आ जाएंगी। इसके अलावा मैं यही कहूँगा आपको कुछ बच्चों को हो सकता है शब्द थोड़े से हार्ड लगें, लेकिन ऐसा नहीं है, आप शब्द को अपने अनुसार भी थोड़ा ईजी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे विवेचन लिखा है तो आप विवरण कर सकते हो। बाकी मैं जब आपको पूरा पढ़ा रहा हूँ तो अच्छे से हर एक शब्द को भी एक्सप्लेन करूँगा। बाकी ये Political Science के ही शब्द हैं और आने भी चाहिए ये, ठीक है, आपको समझ में भी आने चाहिए। और एक ग्रेजुएशन लेवल के आप स्टूडेंट हो तो यहाँ पे ये तो चीज़ें आपको पढ़नी ही चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना ताकि सारी बातें समझ में आए। तो चलिए बिना देरी किए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों एक सिस्टमेटिक वे में अपना चैप्टर यहाँ पे शुरू करते हैं, अपनी यूनिट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर मनु के बारे में कुछ सामान्य बातें। देखिए, प्राचीन भारतीय विचारक आचार्य मनु मानव धर्मशास्त्र के प्रणेता माने जाते हैं, जिसका दूसरा नाम मनुस्मृति के रूप में विख्यात है। यह धर्मशास्त्र पर लिखा गया प्रबंध है जिसमें यथा अवसर राज्य शास्त्र का विवेचन भी किया गया है। देखिए दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जो आचार्य मनु है उन्होंने मानव धर्मशास्त्र की रचना की है। मानव धर्मशास्त्र को ही हम मनुस्मृति कहते हैं। तो आप यूँ भी कह सकते हैं कि मनु का संबंध हम मनुस्मृति से लगाते हैं। हम मानते हैं कि मनुस्मृति की जो रचना है वो मनु ने की है। इसके साथ ही जो मनुस्मृति है, कहने को तो ये धर्मशास्त्र पर लिखा गया प्रबंध है, यानी कि धर्मशास्त्र से संबंधित है, लेकिन फिर भी इसमें राज्य शास्त्र का विषय भी हमें दिखाई देता है। मतलब देखो, धर्मशास्त्र का मतलब कि आप समझ लीजिए नियम नियम वगैरह जो है, समाज के जो नियम हैं या जो नियम वगैरह हैं धर्म से संबंधित, वो हमें दिखाई देते हैं मनुस्मृति में। लेकिन साथ में ही जो राज्य शास्त्र है उसके लक्षण भी हमें मनुस्मृति में दिखाई देते हैं। मतलब राजनीति से संबंधित जो टॉपिक है वो भी हमें मनुस्मृति में दिखाई देते हैं, जैसे कि राजा का क्या कर्तव्य होगा इत्यादि। इसके साथ ही मनुकालीन भारत में धर्म ही संपूर्ण सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, सैनिक, न्यायिक और नैतिक व्यवस्था का सूत्र था। इसी धर्म की रक्षा एवं पालन में जहाँ राजा एवं राज्य व्यवस्था की भूमिका का संदर्भ आता है, वहीं मानव धर्मशास्त्र राज्य शास्त्र का मार्गदर्शक बन जाता है। सत्यमित्र दुबे एक विद्वान हैं, उनके शब्दों में मनु की राज्य व्यवस्था की वास्तविक कसौटी धर्म ही है। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम बात करें आगे तो देखिए जो मनुकालीन भारत था, जब मनु विद्वान थे, जब भारत उस जो प्राचीन काल का जो भारत था, जिस टाइम पर मनु विद मनु थे, ठीक है, तो उस उस टाइम का जो भारत था उसमें धर्म ही सब कुछ था। अभी जो धर्म है इसे आप कर्तव्य के रूप में ले सकते हैं, आगे और अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। तो उस समय धर्म ही सब कुछ था, ठीक है, हर हर चीज़ हर चीज़ का या हर क्षेत्र का जो सूत्र था वो धर्म ही था, ठीक है। धर्म की रक्षा करना, उसका पालन करना, यही राजा का धर्म था, यही प्रजा का धर्म था, या यूँ कह सकते हो कि यही कर्तव्य था। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि मनुकालीन भारत में जो पूरी राज्य व्यवस्था है, जो पूरा समाज है, पूरा जो देश है, उसकी वास्तविक कसौटी धर्म ही था। आगे एक्सप्लेन किया जाएगा इसको। मनु के जीवन काल के जीवन काल के विषय में ऐतिहासिक दृष्टि से प्रमाणिक सामग्री उपलब्ध नहीं है। प्राचीन भारतीय ग्रंथों में प्रतीकात्मक शैली का इतना विस्तृत प्रयोग हुआ है कि जिससे यह पता लगाना कठिन हो जाता है कि वस्तुतः मनु कौन थे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक बहुत बड़ा विवाद आ जाता है या बहुत बड़ी कंफ्यूजन आ जाती है कि मनु कौन थे। मनु के बारे में अगर हम बात करें ऐतिहासिक दृष्टि से तो कोई बिल्कुल प्रमाणिक सामग्री अभी उपलब्ध नहीं है और ऐसी कोई ऑथेंटिक सामग्री या डॉक्यूमेंट हमारे पास नहीं है जिससे कि हम मनु के बारे में एग्जैक्ट कुछ बातें कह सकें, एग्जैक्ट, ठीक है। तो स्पष्ट रूप से कहना थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजिंग है, तो इसीलिए यहाँ पे एक प्रश्न उठता है कि मनु कौन थे। क्या वे कोई ऐतिहासिक पुरुष थे या धर्म के आदि स्रोत के प्रतीक थे जिनके नाम के साथ धार्मिक दृष्टि से प्रमाणिक सामग्री जुड़ती चली गई? क्या मानव धर्मशास्त्र को, मानव धर्मशास्त्र यानी कि मनुस्मृति को उन्होंने स्वयं लिखा या यह प्राचीन भारत के ऋषियों और मनीषियों के चिंतन का संकलन मात्र है जिसे मनु के नाम के साथ जोड़कर प्रामाणिकता का आवरण पहना दिया गया है? अब यहाँ पे आगे यही कहा जा रहा है कि क्या जो मनु हैं वो कोई ऐतिहासिक पुरुष थे, यानी कि कोई प्रसिद्ध पुरुष थे ऐतिहासिक टाइम पर, या धर्म वगैरह के प्रतीक थे उस टाइम पर, कि उन्हीं के साथ बहुत सारी जो धार्मिक चीज़ें हैं वो जुड़ती चली गई, प्रमाणिक सामग्री उनके साथ जुड़ती चली गई, बहुत सारी चीज़ें मनु के साथ जुड़ गई। तो आखिर वो कौन थे? तो ऐसे यहाँ पे एक प्रश्न के द्वारा यहाँ पे समझने का प्रयास किया जा रहा है। क्या जो मनु है उन्होंने मनुस्मृति को स्वयं लिखा है? यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो मनु है उन्होंने क्या मनुस्मृति को स्वयं लिखा है या फिर मनुस्मृति में बहुत सारे मतलब मनीषियों या जो ऋषि हैं उनका लेखन भी शामिल है। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे यही बार बार कन्फ्यूज़न आ जाता है कि मनु कौन थे या मनुस्मृति की जो रचना है वो मनु ने की है। देखिए अगर हम आगे बात करें यहाँ पर, तो जब आप देखोगे मनुस्मृति, जो मनुस्मृति जो ग्रंथ है उसका जो लेखन काल है वो कई लंबा, काफ़ी लंबा है, कई सौ वर्षों में मनुस्मृति को लिखा गया है। और जाहिर सी बात है, ऐसा विश्वास क्या, ऐसा मतलब आप समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति का इतने लंबे समय तक जीवित रहना मुमकिन नहीं लगता है। तो इसीलिए ऐसा भी माना जाता है कि जो मनुस्मृति है, हो सकता है कि कई सारे ऋषियों ने उसे मिलकर लिखा हो और समय दर समय कई सारे ऋषियों के लेखन उसमें शामिल होते गए हों, तो ऐसा भी माना जाता है। तो ये कन्फ्यूज़न बनी हुई है। आगे जैसे जैसे आप वीडियो देखेंगे तो आपको सारी बातें और अच्छे से क्लियर होंगी। ऋग्वेद तथा अन्य प्राचीन हिंदू ग्रंथों में भी जहाँ तहाँ मनु के नाम का उल्लेख आया है, जिसे, जिससे मनु की प्राचीनता और माननीयता का संकेत मिलता है। अतः हम मनु महाराज को वैदिक सभ्यता का समकालीन मान सकते हैं। अब देखिए, जो ऋग्वेद या अन्य जो प्राचीन हिंदू ग्रंथ हैं, ठीक है, हिंदू संस्कृति के अंतर्गत जो प्राचीन ग्रंथ हैं या जो ऋग्वेद वगैरह हैं, तो उनमें जो मनु का, मनु का जो नाम इस वहाँ पर उल्लेख किया गया है, लिखा गया है, तो उससे हमें थोड़ा सा एक आइडिया लगता है कि मनु किस टाइम पर रहे होंगे। तो जो वैदिक सभ्यता थी, अब वैदिक सभ्यता अगर हम बात करें तो वैदिक सभ्यता आज से, आज से साढ़े तीन हज़ार साल पहले से लेकर साढ़े तीन हज़ार साल पहले से लेकर पच्चीस सौ साल पहले तक थी, मतलब पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व के आसपास आसपास वैदिक सभ्यता रही थी। तो लगभग हम इन्हें मान सकते हैं पच्चीस सौ साल पुराने, आप मनु को पच्चीस साल, पच्चीस सौ साल पुराना आप मान सकते हो। पच्चीस सौ से लेकर पैंतीस सौ साल के बीच में आप वैसे मान सकते हो, लेकिन फिर भी एक, एक आइडिया लगाया जाए, क्योंकि मनुस्मृति का जो लेखन काल है उसके हिसाब से भी अपने तरफ से एक आइडिया लगाया जाए तो हम मनु को पच्चीस सौ साल पहले का पहले मतलब मान सकते हैं कि उस टाइम पर मनु रहे होंगे। तो I hope यहाँ तक थोड़ी सी बातें आपको समझ में आई होंगी, नहीं भी आई तो घबराइए मत, आगे चीज़ें और अच्छे से क्लियर होंगी। और ये जो कन्फ्यूज़न है ना, ये भी आपको पढ़ना था तभी तो ऐड किया गया है यहाँ पर, ठीक है। एग्जैक्ट, क्योंकि अभी हमारे पास एग्जैक्ट कोई सामग्री ही नहीं है या कोई एविडेंस ही नहीं है जिसके ऊपर एग्जैक्ट कोई बातें की जा सकें, ठीक है। तो उसी लिए, इसीलिए हमारे पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं, जो भी स्रोत हैं, आपको उन्हीं को अभी तक पढ़ना है। तो यहाँ तक जितनी भी बातें की वो आपके लिए यूज़फुल हैं। I hope थोड़ी बातें आपको समझ में आई होंगी, बाकी आगे और क्लियर हो जाएंगी। अब हम अगर और बात करें आगे तो प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में आचार्य मनु की जीवन गाथा के विषय में दो तरह का उल्लेख मिलता है। अगर हम बात करें आचार्य मनु की, तो जो प्राचीन संस्कृत ग्रंथ है उसमें हमें दो तरह से आचार्य मनु के बारे में हमें कुछ जानकारी मिलती है।
एक ये है कि जब संपूर्ण विश्व महाप्रलय के आवेग में ध्वस्त होकर होकर जल प्लावित हो गया तो मनु ही शेष रहे, जिन्होंने नए रूप में मानव समाज की रचना की और वर्तमान समाज उसी का विकसित रूप है। अब ऐसी एक मान्यता ही देखो, देखिए दोस्तों, प्राचीन जो संस्कृत ग्रंथ है उसमें हमें मनु से संबंधित उनकी जीवन गाथा के विषय में दो मान्यताएँ हमें दिखाई देती हैं। एक मान्यता ये है कि जो जब पूरा जो विश्व है वो महाप्रलय के आवेग में ध्वस्त हो गया, जब मतलब जब पूरी दुनिया खत्म हो गई, ठीक है, मान लो एक समुद्र के लहरें ऊपर उठी, जल प्ला-, प्लावित हुआ, बाढ़ आ गई, सुनामी आ गई, जब ऐसी आपदा आई, जब जिसे हम महाप्रलय के रूप में कहते हैं, तो ऐसी आपदा आने से जब पूरा विश्व मतलब ध्वस्त हो गया, तो उसके बाद जो मनु थे सिर्फ वही शेष बचे और उन्होंने ही फिर आगे अब एक नए रूप में मानव समाज की रचना की। और उन्होंने जिस मानव समाज की रचना की थी, आज वही समाज उन्हीं उन्होंने जो जिस समाज की रचना की थी, आज उसी का विकसित रूप आज का समाज है। तो एक मान्यता ये हो गई। इसके साथ ही एक दूसरी मान्यता है महाभारत के शांति पर्व के अंतर्गत। देखिए, महाभारत कई सारे चैप्टर्स में, कई सारे भाग में डिवाइडेड है। तो महाभारत का एक भाग है शांति पर्व, एक चैप्टर के रूप में आप इसे कह सकते हैं। तो महाभारत का एक भाग है शांति पर्व, उसके अनुसार अगर हम बात करें तो मानव जीवन की आरंभिक अवस्था में जब समाज अराजकता और बर्बरता से ग्रस्त था, तब यहाँ किसी नियम या संगठन का अस्तित्व नहीं था। इस असुरक्षा की स्थिति से पीड़ित होकर तत्कालीन समाज ने अपने समय के सबसे बड़े नीतिज्ञ, गुणवान और न्यायपरायण व्यक्ति मनु को अपना राजा चुनकर उसे दंड की शक्ति से मंडित किया और उसे नियमित कर देने का भी वचन दिया ताकि वह शांति और सुरक्षा स्थापित कर सके। अब देखिए, दूसरी मान्यता यह है कि महाभारत की शांति पर्व में हमें दूसरी मान्यता मिलती है ये कि स्थिति कुछ ऐसी थी, जब प्राचीन जो समाज था उसमें स्थिति ऐसी थी अराजकता की, समाज में अराजकता फैली हुई थी। अराजकता में क्या होता है? अराजकता में बड़ी मछली छोटी मछली को निगल जाती है, खा लेती है। मतलब एक ताकतवर जो इंसान होता है वो कमज़ोर इंसान को मतलब सताता है, ठीक है, मतलब और उस, उस जो ताकतवर इंसान है उसका कोई कुछ भी नहीं कर सकता। कहने का मतलब यह है कि मतलब अराजकता जैसी स्थिति में कोई राजा नहीं होता, कोई सरकार नहीं होती, कोई ऐसी अथॉरिटी नहीं होती जो व्यवस्था स्थापित करे। तो अराजकता की स्थिति थी। और अराजकता की स्थिति कैसी थी? जिसमें बर्बरता बहुत थी, मतलब लोग जो, जो ताकतवर, ताकतवर मनुष्य था वो कमज़ोर लोगों के ऊपर अन्याय कर रहा था। तो ऐसे में ये जो असुरक्षा की स्थिति थी स्थिति थी, इससे दूर होने के लिए, इस असुरक्षा की स्थिति को दूर करने के लिए जो समाज था उसने मनु को अपना राजा चुन लिया। ऐसी मान्यता है कि समाज ने जो अराजकता की जो स्थिति थी इसको ख़त्म करने के लिए मनु को अपना राजा चुन लिया और उनको दंड की शक्ति दी। दंड की शक्ति का मतलब है कि जो गलती करेगा राजा उसे पनिश कर सकता है, ठीक है। इसके साथ ही जो प्रजा थी उसने वादा किया कि वो नियमित रूप से एक निश्चित टैक्स जो होता है वो भी प्रदान करेंगे राजा को, मनु को। तो दो मान्यताएं थी जो प्राचीन संस्कृत ग्रंथ हैं उनमें दो मान्यताएं थी मनु को लेकर, वो मैंने आपको बता दी। इसके साथ ही कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी इस तरह का विवरण मिलता है जिसके अनुसार मनु सृष्टि के प्रथम राजा एवं राज्य संस्थापक थे। अब देखिए दोस्तों, कौटिल्य ने एक, एक किताब लिखी है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र का किताब का नाम है। अब इस किताब के अंदर भी हमें जो मैंने अभी आपको महाभारत में, मतलब महाभारत के अनुसार मनु के बारे में जो बातें बताई वही बातें कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी लिखी हैं। तो इससे थोड़ा हमें ये जानकारी मिलती है कि मनु ही वो व्यक्ति, मतलब मनु को हम पहले राजा के रूप में या पहले राज्य के संस्थापक के रूप में पहचानते हैं महाभारत और कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार। तो I hope यहाँ तक आपको कुछ बातें और समझ में आई होंगी। तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में थोड़ा सा मैं आपको रिमाइंड करा देता हूँ सारी बातें। यहाँ पे हमने थोड़ी सी बातें की कि जो मनु हैं उन्हें हम मनुस्मृति के साथ जोड़कर देखते हैं कि हाँ मनु वही वो व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने मनुस्मृति की रचना की है, लेकिन फिर भी ये हम एक अंदाज़ा ही लगाते हैं, ठीक है। इसके साथ ही हम ऐसा भी मानते हैं कि हो सकता है कि जो मनु मनुस्मृति है उसको कई सारे ऋषियों ने मिलकर लिखा हो, लिखा गया, लिखा हो, ठीक है। कई सारे ऋषियों का ग्रुप हो जिन्होंने मिलकर मनुस्मृति की रचना की हो, ऐसी मान्यता भी है। इसके साथ ही हम ये मानते हैं कि, कि जो मनुकालीन समाज था उसमें धर्म ही सब कुछ था, ठीक है। धर्म में ही सारी चीज़ों को बांधा गया था। जो राजा था उसका एक धर्म था कि उसे प्रजा की रक्षा करनी है या उसे अपने ये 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 कार्य करने हैं, तो राजा को धर्म फॉलो करना था, धर्म का पालन करना था, धर्म के अनुसार चलना था। तो धर्म ही सब कुछ था मनुकालीन समाज में, ठीक है। और मनु कौन थे तो इसके बारे में हमने थोड़ी बहुत बातें की थी। इसके साथ ही हमने उनकी प्राचीनता को देखा था कि कितने पुराने रहे हैं मनु। तो लगभग हमने माना था कि आज से 3500 साल पहले से लेकर 2500 साल पहले, मतलब 3500 और 2500 साल के बीच में ये जो हज़ार साल का जो टाइम पीरियड है, आप इनके बीच में मनु को मान सकते हैं। आप यूँ भी कह सकते हैं कि मनु जो है लगभग 2500 साल पुराने हो सकते हैं, 2600 साल पुराने हो सकते हैं, आप ऐसे भी कह सकते हैं, ठीक है। तो हमने मनु कितने प्राचीन रहे थे थोड़ा सा ये अंदाजा मतलब समझा था इसको। इसके साथ ही अब हमने ये भी जाना कि मन संस्कृत जो ग्रंथ हैं, संस्कृत के कुछ ग्रंथ हैं, प्राचीन ग्रंथ, उनमें मनु के बारे में क्या बातें हमें बताई गई हैं। तो दो जो मुख्य बातें थी वो मैंने आपको बता दिया कि एक हमें चीज़ें पता चलती हैं कि मनु को हम पहले व्यक्ति के रूप में जानते हैं जिन्हों जिनके द्वारा समाज की रचना की गई, ठीक है। मतलब एक बार समाज खत्म हो गया, फिर उसके बाद दोबारा समाज की जो रचना हुई वो मनु के रूप में हुई, ये हमने जाना। इसके साथ ही महाभारत के शांति पर्व में ऐसा लिखा है कि मनु को पहले राजा के रूप में चुना गया, ठीक है। एक अराजकता की स्थिति थी, बर्बरता की स्थिति थी, तो उस स्थिति को दूर करने के लिए मनु को दंड की शक्ति दी गई, मतलब पनिशमेंट देने की शक्ति दी गई, उसे टैक्स देने का वादा किया जनता ने, मनु को टैक्स देने का जनता ने वादा किया और, और मनु को राजा के रूप में चुना गया। इसके साथ ही कौटिल्य के अर्थशास्त्र में ही यही ऊपर वाला जो विवरण है वो हमें दिखाई देता है कि मनु पहले राजा रहे थे, ऐसा कौटिल्य के अर्थशास्त्र में लिखा है, ठीक है। यहाँ तक कोई इशू नहीं होगा। प्राचीन भारत में मनु को विस्तृत मान्यता दी जाती थी, फिर भी यह कहना सही नहीं होगा कि उन्हीं का बनाया हुआ कानून सर्वमान्य था। अन्य नीति ग्रंथों में कहीं-कहीं उनसे अलग-अलग दृष्टिकोण भी मिलता है। उदाहरण के लिए शुक्र नीति के अंतर्गत राजा की देवी प्रकृति के विचार को जिस तरह संशोधित करके अलग-अलग प्रकृति के राजाओं के प्रति अलग-अलग व्यवहार का समर्थन किया गया है, वह मनुस्मृति के दृष्टिकोण से अलग-अलग भिन्न है और उससे अधिक व्यवहारिक है। कहने का मतलब दोस्तों यह है कि अभी हमने मनु के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मतलब ली, मनु को हमने थोड़ा बहुत समझ लिया, ठीक है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ पे हम थोड़ा मनु के आ, समाज वगैरह के बारे में बात कर रहे हैं। तो देखिए मनु को हम हम मानते हैं कि मनुस्मृति की रचना की, इन्होंने बहुत सारे नियम वगैरह बनाए हैं, धर्मशास्त्र के अंतर्गत उन्होंने मनुस्मृति के अंतर्गत इन्होंने बहुत सारी बातें की हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि मनु ही सब कुछ थे उस समय। हमने ऐसा भी देखा ना कि मनु को पहले राजा के रूप में चुना गया था, ऐसी भी मान्यता रही है। तो यहाँ पर ये बोल, बोला जा रहा है कि प्राचीन भारत में जो मनुकालीन समाज था वहाँ पर ऐसा नहीं था कि मनु ही सब कुछ थे, कि मनु ने जो बातें कह दी गई कह दी हों उसी को मान्यता दी जाती हो, ऐसा नहीं है। दूसरे भी कुछ ग्रंथ हैं, दूसरे भी कुछ विद्वान रहे हैं, जैसे कि शुक्र नीति, ठीक है। अब शुक्र नीति के अंतर्गत हमें मनु के जो विचार हैं उससे अलग विचार हमें दिखाई देते हैं। इससे पता चलता है कि प्राचीन भारत में जो दूसरे अलग विचार थे उनको भी मान्यता दी जाती थी, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। कहने का मतलब यह है कि प्राचीन काल में हम जानते हैं कि मनुस्मृति काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही होगी, लेकिन मनुस्मृति के से अलग भी विचार उस समय एग्जिस्ट मतलब विद्यमान थे, अस्तित्व में थे और उनको भी मान्यता दी जाती थी। जैसे कि शुक्र नीति एक ग्रंथ है मनुस्मृति की तरह, आप समझ लो इसे, तो उसमें भी अलग मनुस्मृति से हटकर विचार रखे गए हैं। इसके साथ ही देखिए एक उदाहरण हो गया शुक्र नीति का। इसके साथ ही याज्ञवल्क्य स्मृति, ये भी एक आप किताब के रूप में समझ लीजिए, कई सारी स्मृतियां हैं। अब मैं उसमें उतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन यहाँ पे आप इसे भी एक ग्रंथ के रूप में समझ लो, प्राचीन ग्रंथ याज्ञवल्क्य स्मृति। इसके अंतर्गत मनुस्मृति की अनेक मान्यताओं का खंडन किया गया है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी कहीं-कहीं मनुस्मृति के दृष्टिकोण से अलग या भिन्न मत प्रकट किया गया है। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि प्राचीन काल में मनुस्मृति ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही एक ही मतलब विद्वान या एक ही जो आ, बुक है उसी की मान्यता चल रही हो, ऐसा नहीं है। उससे अलग भी मान्यताएं विद्यमान थी, उससे अलग जो विचार थे उनको भी मान्यता दी जाती थी। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर होंगी। इसके साथ ही इससे यह सिद्ध होता है कि प्राचीन भारत में परंपरागत मत से असहमति प्रकट करने पर कोई प्रतिबंध नहीं था। आचार्य मनु के विचारों का मूल्यांकन इसी दृष्टि से करना चाहिए। तो इस तरह हम समझ सकते हैं कि पहले हम समझ सकते हैं कि प्राचीन भारत में जो परंपरागत विचार थे, अगर उससे कोई असहमत भी होता था तो इस पर कोई प्रतिबंध नहीं था। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर होंगी। अब देखिए दोस्तों, यहाँ तक हमने जितनी भी बातें की वो बातें हुई मनु को लेकर, सिर्फ मनु को लेकर हमने बातें की और काफ़ी हद तक हमने काफ़ी चीज़ें समझी हैं। अब हम इसी में और डीपली हम समझ रहे हैं और बात कर रहे हैं राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत। अब मनुस्मृति में यानी कि मनु के द्वारा राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत दिया गया है, अब हम इसको समझ रहे हैं। ये चीज़ें आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हैं, तो प्लीज़ आगे आप देखिए वीडियो को पूरा, ये सारी चीज़ें आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हैं। तो यहाँ तक हमने मनु को काफ़ी डिटेल में समझ लिया, उनसे जुड़ी कई सारी हमने बातें की। अब हम बात कर रहे हैं कि मनु ने जो सिद्धांत दिए हैं, स्पेशली जो मेजर जो सिद्धांत है राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत, हम इसको समझ रहे हैं कि आखिर ये क्या है, इसके बारे में क्या-क्या बातें कही गई हैं, इंपॉर्टेंट है और सिलेबस के अंडर है ये। आचार्य मनु ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ मानव धर्मशास्त्र में जहां राजतंत्र का विवेचन किया है, वहां उन्होंने राजा की देवी उत्पत्ति का के सिद्धांत का विवरण भी दिया है। वस्तुतः धर्म ही मानव धर्मशास्त्र का मूल मंत्र है, अतः राजा को देवत्व की स्थिति प्रदान करने का अर्थ है उसे सर्वमान्य बनाना। तो देखिए दोस्तों, आचार्य मनु ने राजा को के देवी उत्पत्ति का सिद्धांत दिया है। जहाँ उन्होंने राज, जहाँ पर देखो मनुस्मृति के अंतर्गत आचार्य मनु ने जहाँ पर राजतंत्र का विवरण दिया है, वहीं पर उन्होंने राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत भी दिया है। और हम जानते हैं कि मनुकालीन जो समाज था उसमें धर्म ही सब कुछ था। और एक बात यहाँ पे ध्यान देने वाली है कि राजा को यहाँ पर देवत्व की स्थिति दे दी गई। देवत्व की स्थिति का मतलब है ईश्वर की समान स्थिति, और ऐसी स्थिति दे, देने का मतलब है कि उसे सर्वमान्य बनाना। सर्वमान्य मतलब कि राजा पर सभी विश्वास करें, राजा को मान्यता दें। तो राजा को एक देवताओं के समान बताया गया मनु के द्वारा। अभी अभी सारी चीज़ें आप और डिटेल में समझिए तो और क्लियर होगा आपको। इस दृष्टि से मनु महाराज पर यह आरोप भी लगाया जाता है कि उन्होंने राजा को अधिनायक या पूर्ण सत्तावादी बना दिया है, जिसके प्रत्येक आदेश के आगे नतमस्तक होना प्रजा का पालन कर्तव्य है, प्रजा को पावन कर्तव्य है। प्रजा को यह प्रश्न करने का अधिकार नहीं कि राजा का आदेश उचित है या अनुचित, उसे इसकी प्रामाणिकता पर संदेह करने की अनुमति भी नहीं है। राजा तो देवतुल्य है, चाहे वह मनुष्य मनुष्य रूप में शिशु ही क्यों ना हो, उसकी अवज्ञा करना सर्वथा निषिद्ध है। उसके उसके व्यक्तित्व में देवत्व का समावेश है, वह सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान और सर्वोपरि है। अब देखिए दोस्तों, आचार्य मनु ने राजा को देवताओं का ही समान दर्जा दिया है। उन्होंने माना है कि जो राजा है वो देवताओं के समान है, उसका व्यक्तित्व, वो सर्वज्ञ है, सर्वशक्तिमान है, वो सबसे ऊंचा है, सर्वोपरि है, ठीक है। और इसी के कारण ऐसा माना जाता है, कई बार ऐसे मतलब आरोप लगाए जाते हैं मनु महाराज के ऊपर, मन यानी कि मनु के ऊपर, कि उन्होंने राजा को अधिनायक बना दिया है, तानाशाह बना दिया है, राजा को पूर्ण सत्ताधारी बना दिया है। तो ऐसे आरोप भी लगाए जाते हैं, लेकिन ये पूरी तरह अभी सच नहीं है, अभी आगे आप समझ जाओगे। राजा की उत्पत्ति के देवी सिद्धांत को प्रमाणिक रूप देने के लिए आचार्य मनु ने यहाँ तक कहा कि राजा के व्यक्तित्व में देवी दैविक गुण और शक्ति का समावेश होता है। ईश्वर ने समस्त संसार की रक्षा के लिए निमित्त वायु, यम, ये एक तरह से आप देखिए, वायु, यम, वरुण, सूर्य, अग्नि, इंद्र तथा कुबेर के सर्वोत्तम अंशों के संयोग से राजा की सृष्टि हुई है। मतलब ये भगवान के अंगों से राजा की सृष्टि, मतलब राजा बना है। इंद्र से प्रभुत्व, सूर्य से प्रताप, यम से क्रोध, कुबेर से धन और चंद्रमा से आह्लाद यानी कि आनंद प्रदान करने का गुण राज लेकर राजा के शरीर का निर्माण हुआ है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि मनु ने मनु महाराज ने यानी कि आचार्य मनु ने राजा को देवताओं के समान काफ़ी हद तक बताया है। अतः राजा के व्यक्तित्व में प्रधान देवताओं के दिव्य गुणों का प्रभाव आ गया है। वह साक्षात ईश्वर का अवतार है, राजा युग प्रवर्तक है, वह अपनी प्रजा के लिए आदर्श स्वरूप है, अर्थात प्रजा को अपने राजा के पद चिन्हों पर ही चलना चाहिए। कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि मनु ने राजा को पूरी तरह देवताओं का ही एक अंश कहा है, ईश्वर का ही एक अवतार कहा है। मतलब कुछ इस तरह से आप समझ सकते हैं कि मनु ने माना है कि जो राजा है वो ईश्वर का ही एक अवतार है और उसका मतलब उसके आगे सभी को नतमस्तक होना चाहिए। वो सर्वमान्य है उसको और उसकी आज्ञा का पालन सभी को करना चाहिए और ऐसा ही एक बहुत बड़ा दर्जा राजा को दिया गया है मनु के द्वारा। लेकिन दोस्तों अभी आगे और चीज़ें पढ़ेंगे तो क्लियर होगा। देखिए, हिंदू राज्यशास्त्र के प्रसिद्ध विद्वान के पी जायसवाल एक बहुत बड़े विद्वान हैं, के पी जायसवाल। इन्हों इन्होंने आचार्य मनु के इन्हीं विचारों के आधार पर यहाँ तक कह दिया है कि मानव धर्मशास्त्र यानी कि मनुस्मृति राजा के देवी उत्पत्ति का सिद्धांत स्थापित करके और राजा को देवतुल्य देवताओं के समान मानते हुए संभवतः उसे निरंकुश तंत्र के लिए अनुमति पत्र दे देता है। इन्होंने कहा कि जो मनुस्मृति है उसमें राजाओं को देवताओं के समान बताकर मनु महाराज ने यानी कि आचार्य मनु ने राजा को निरंकुश बनाने का मतलब एक लेटर दे दिया कि आप निरंकुश बन सकते हैं। निरंकुश का मतलब आप समझते ही हैं, एक तानाशाही राजा बन सकते हैं जो कि प्रजा पर ध्यान ना दे, निरंकुश राजा बन सकते हैं। तो ऐसा के पी जायसवाल का कहना है। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आचार्य मनु जहाँ राजा की शक्ति को पूर्ण सत्तावाद के स्तर पर ले जाते हैं, वहाँ उन्होंने राजा को ऐसे कर्तव्यों से भी बांध दिया है जिन्हें स्वीकार कर लेने के बाद वह अपनी प्रजा का पालक ही रह जाता है। दूसरे शब्दों में मनु महाराज राजा के चरित्र को इतना ऊंचा उठाते हैं और उस पर इतनी धार्मिक मर्यादाएं लगाते हैं कि फिर उसके देवतुल्य होने में कोई संदेह नहीं रह जाता। जिस राजा में आचार्य मनु देवत्व का आरोप करते हैं उसके कर्तव्यों और दायित्वों के प्रति वे सदैव रह, सजग रहते हैं। कहने का मतलब दोस्तों ये है कि विद्वान, कई सारे जो विद्वान हैं उनका कहना है कि आचार्य मनु ने राजा को निरंकुश बना दिया है, देवतुल्य बताकर राजा को निरंकुश बनाने, बना दिया है, या राजा ने अगर निरंकुश भी हो जाए तो कुछ मतलब प्रजा नहीं कर सकती। तो ऐसा मतलब कई सारे विद्वानों का कहना है। लेकिन यहाँ पे हमें कुछ बातें यहाँ पे समझनी पड़ेगी। देखिए, हालांकि हम देखें तो मन, जो आचार्य मनु हैं, इन्होंने राजा को बहुत सारी शक्ति दी है, राजा को इन्होंने पूरे देवताओं के समान बताया है, लेकिन फिर भी राजा के ऊपर ऐसे कई सारे कर्तव्य लाद दिए हैं या राजा, राजा को ऐसे कई सारे कर्तव्यों से बांध दिया है जिसके बाद हमें लगेगा कि हाँ ये जो राजा है इसकी आज्ञा का पालन हमें करना चाहिए। मतलब राजा का चरित्र इतना ज़्यादा अच्छा बनाया है इन्होंने, या राजा को इतने सारे कर्तव्य दिए हैं जिसके बाद हमें लगता है कि हाँ अगर हमारा राजा इन सभी कर्तव्यों, कर्तव्यों का पालन कर रहा है तो वो हमारे लिए देवताओं के समान होगा। तो इन्होंने कई सारे कर्तव्य और दायित्व भी राजा को सौंपे हैं। अब वो क्या है तो देखिए, जैसे कि मनु के अनुसार जब प्रभु ने यह देखा कि अराजकता की स्थिति के कारण संसार में सभी लोग भय के कारण इधर-उधर भाग रहे हैं, तब उसने इन सभी की रक्षा के लिए राजा का सृजन किया। अब मनु मानते हैं, अगर हम मनु के अकॉर्डिंग बात करें तो मनु कह रहे हैं कि जब प्रभु ने देखा, जब ईश्वर ने देखा कि अराजकता की स्थिति फैली हुई है, हलचल मची हुई है समाज में, तो उन्होंने राजा की उत्पत्ति की, ऐसा मनु मानते हैं। इस प्रकार प्रजा की रक्षा करना राजा का सबसे पहला कर्तव्य है। अब देखिए यहाँ पे कर्तव्य पर आ गए हम वापस से कि जो राजा होगा उसका सबसे पहला कर्तव्य है कि वो प्रजा की रक्षा करे। दूसरे शब्दों में राजा का यह महान उत्तरदायित्व ही उसकी महान शक्ति का मूल स्रोत है। मतलब ये कि राजा प्रजा की रक्षा करेगा तभी उसे ये सारी शक्ति दी जा रही है, और ये, ये जितनी भी शक्तियां राजा को दी गई हैं, जब राजा इन सभी शक्तियों का तभी प्रयोग कर सकता है जब वो प्रजा की रक्षा करे। आचार्य मनु के विचार से राजा के ऊपर ऐसा कोई सत्ताधारी नहीं था जो राजा पर नियंत्रण रख सकता। यदि राजा का पथ प्रदर्शक कोई था तो वह धर्म था।
धर्म की रक्षा करना राजा का कर्तव्य था। धर्मो रक्षित रक्षित, अर्थात जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है। दूसरे शब्दों में जब राजा धर्म की रक्षा करेगा तो स्वयं धर्म भी राजा की रक्षा करेगा। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि देखिए, मनु ने जो राजा राज व्यवस्था बताई है उसमें सबसे ऊपर कौन है? राजा है, ठीक है। और राजा के ऊपर कोई नहीं है, राजा को नियंत्रण करने वाला कोई नहीं है। लेकिन हाँ, कोई व्यक्ति नहीं है राजा को नियंत्रित करने वाला, लेकिन हाँ राजा से भी ऊपर एक चीज़ है, वो है धर्म। तो धर्म सबसे ऊपर है, सबको कंट्रोल करने के लिए राजा बनाया है, राजा सबसे ऊपर है, लेकिन राजा को राजा को कंट्रोल करने के लिए धर्म है। तो और ये धर्म क्या है? ये धर्म ही तो कर्तव्य है। तो यहाँ पे जो हम धर्म की बात कर रहे हैं स्पेशली आज का ये जो आज की जो धर्म है इससे ये बहुत अलग है। ये जो धर्म यहाँ पे जिस धर्म की बात की जा रही है हकीकत में ये कर्तव्य है। जैसे कि प्रजा की रक्षा करना राजा का धर्म है, चाहे धर्म कह लो चाहे कर्तव्य कह लो, बात वही होगी कि प्रजा की रक्षा करना राजा का कर्तव्य है, राजा का धर्म है। तो ये जो धर्म है वो कई सारे कर्तव्यों से मिला हुआ है। तो धर्म का पालन करना राजा का सबसे बड़ा कर्तव्य था और धर्म ही राजा का पथ प्रदर्शक, मार्गदर्शक था। तो इस तरह राजा के ऊपर कई सारे कर्तव्य, दायित्व और धर्म का नियंत्रण रहता है। मनु ने जो राजा की बात की है, ऐसा नहीं कि मनु के द्वारा जो राजा का मतलब जिक्र किया गया है वो पूरी तरह निरंकुश हो सकता है, उसके ऊपर कई सारे तरह के दायित्व सौंपे गए हैं। यदि राजा अपने कर्तव्यों का पालन करने में असमर्थ है तो वह पाप का भागी होगा, ऐसी मान्यता रखी गई है। राजा केवल अपने धर्म के पालन के लिए ही उत्तरदायी नहीं, उसे यह देखना चाहिए कि प्रजा भी धर्म का पालन कर रही है। तो प्रजा का प्रजा भी धर्म का पालन करे, ऐसा राजा को भी देखना होगा। वह कर के रूप में यानी कि टैक्स के रूप में प्रजा के धन धान्य का छठा भाग वसूल करने का अधिकारी ही नहीं, बल्कि सबके पाप पुण्य का छठे भाग का अधिकारी भी होगा। मतलब प्रजा जो पुण्य का करती है, प्रजा जो मतलब पुण्य करती है या धन जो है, मतलब प्रजा का जो धन है उसका छठा हिस्सा राजा को मिलेगा, ठीक है। लेकिन साथ में प्रजा जो पाप पुण्य करती है उसका छठा हिस्सा भी राजा को मिलेगा। मतलब ये कि राजा एक दृष्टि रखेगा जनता के ऊपर भी कि कोई कुछ गलत तो नहीं कर रहा, क्योंकि कोई कुछ गलत करेगा तो उसका भागी भी राजा होगा। हाँ, कोई अच्छा करेगा तो अच्छे का भागी भी राजा होगा। तो ये फ़ायदा राजा के लिए ठीक होगा कि सभी लोग अच्छा काम करें। अतः यह कहने में कोई अतियुक्ति नहीं होगी कि मानव धर्मशास्त्र यानी कि मनुस्मृति, यहाँ पे मनुस्मृति भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मानव धर्मशास्त्र भी लिख सकते हो, बाकी दोनों चीज़ें लिखना, मनुस्मृति ज़्यादातर प्रेफर करना। मनुस्मृति में धर्म का अंकुश राजा को निरंकुश होने से बचा लेता है।
शिशिर कुमार मित्र के शब्दों में मानव धर्मशास्त्र के अनुसार राजा प्रजा का सेवक था, वह धर्म का रक्षक था और उसकी शक्ति पर इस तरह की रोक लगी हुई थी जो उसे व्यक्तिक निरंकुश तंत्र का रूप धारण करने या पूर्ण सत्तावाद या स्वेच्छाचार की ओर अग्रसर होने से रोकती थी। तो इस तरह दोस्तों हम देखते हैं कि मनुस्मृति में जो राजा का जिक्र किया गया है, राजा जो देवीय उत्पत्ति का जो सिद्धांत शामिल किया गया है, उसमें हम देखते हैं कि राजा के ऊपर धर्म का एक अंकुश लगाया गया है जिससे कि राजा निरंकुश ना हो सके। और शिशिर कुमार मित्र एक विद्वान है तो ये भी यही कह रहे हैं कि राजा के ऊपर जो धर्म का नियंत्रण है वो राजा को एक प्रजा के सेवक के रूप में बनाता है और वो राजा के ऊपर रोक लगाता है कि राजा पूर्ण सत्तावाद या स्वेच्छाचार की ओर अग्रसर ना हो। मनु के अनुसार राजा भूमि का स्वामी नहीं था, भूमि तो उन लोगों की थी जो उस पर कृषि करते थे, राजा उसका संरक्षक मात्र था। कोई भी सांसारिक शक्ति राजा के ऊपर या उससे ऊंची नहीं थी, केवल धर्म ही उससे ऊंचा था जो सबके सबके जीवन का आदर्श था। धर्म ऋषियों मनीषियों के चिंतन का परिणाम था जिसमें वे राजा को दीक्षित करते थे। धर्म के समक्ष राजा का व्यक्तित्व, कुल, परिवार, परंपराएं और प्रतिष्ठा सभी तुच्छ थे। राजा का प्रमुख कार्य यह देखना था कि वह स्वयं और उसकी प्रजा धर्म का यथोचित पालन करते रहें। समाज में अपराधों, अव्यवस्था और अशांति के प्रसार को रोकने का दायित्व भी राजा के ऊपर था। तो इस तरह आप देखते हैं कि दोस्तों धर्म का कितना ज़्यादा महत्व था। यहाँ पे मैं हर एक पॉइंट एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हर एक पॉइंट का यहाँ पे मतलब है कि धर्म के महत्व को दर्शाया गया है और राजा को धर्म के नियंत्रण में रखा गया है। आचार्य मनु के विचार से जो राजा प्रजा से अपना छठा भाग कर के रूप में प्राप्त करके भी प्रजा की रक्षा नहीं कर पाता, वह नरक को जाता है। न्याय की व्यवस्था करना राजा का कर्तव्य है। यदि वह कोई अन्यायपूर्ण निर्णय करता है तो वह पाप का भागी होगा। महाभारत में यहाँ तक कहा, कहा गया है कि यदि कोई राजा प्रजा की रक्षा नहीं कर पाता और धर्म के अनुसार अपने राज्य का शासन नहीं चला पाता तो प्रजा को चाहिए कि वह उसे पागल कुत्ते की तरह मार दे, परंतु आचार्य मनु राजा के वध या उसके प्रति विद्रोह का की आज्ञा नहीं देते। तो देखिए दोस्तों, आचार्य मनु ने भी कई सारे नियंत्रण लगाए हैं धर्म के रूप में, राजा के ऊपर कई सारे नियंत्रण लगाए हैं। जैसे कि अगर राजा कोई मतलब अन्याय करता है तो वो पाप का भागी होगा। इसके ऊपर और भी कई सारे कर्तव्यों से राजा को बांधा गया है। इसके अलावा अगर हम महाभारत को देखें तो महाभारत में तो राजा के वध की भी अनुमति दी गई है कि अगर राजा अगर राजा शासन सही से नहीं चलाता, धर्म के अनुसार शासन नहीं चलाता, तो ये मतलब कहा गया है। लेकिन आचार्य मनु हालांकि वध की अनुमति या विद्रोह की अनुमति नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी वो वो मानते हैं कि राजा को धर्म के नियंत्रण में रहना है। जब राजा स्वयं धर्म के अधीन रहेगा तब प्रजा को उसके प्रति विद्रोह का क्या अधिकार रह जाता है। धर्मपरायण राजा के नाश का अर्थ होगा धर्म का नाश। मनु कहते हैं कि राजा विष्णु हैं, राजा का अपमान, उसके प्रति विद्रोह या राजा का वध सबसे भयंकर अपराध है जिसका प्रतिकार मृत्युदंड के द्वारा होना चाहिए। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो मनु राजा को एक बहुत बड़ा स्थान देते हैं, लेकिन साथ में राजा के ऊपर धर्म का नियंत्रण लगाते हैं। ये था राजा का देवीय उत्पत्ति का सिद्धांत। आई होप आपको ये राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी आया दोस्तों तो आप एक बार वीडियो को अगर दोबारा देख लेंगे तो और चीज़ें क्लियर होंगी। यहाँ पे थोड़ी बहुत हो सकता है आप लोगों को कन्फ्यूज़न लगे, लेकिन कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं है। जितनी भी चीज़ें आपको सिस्टमेटिक वे में पढ़ाई गई हैं वो सारे की सारी आप माइंड में थोड़ा रिमाइंड कीजिए, उसको नोट्स बनाइए आप और सारी चीज़ें अरेंज कर कीजिए, सारी चीज़ें आपके क्लियर हो जाएंगी। अगर आप एक नोट्स के फॉर्म में सारी चीज़ें लिख लेते हो, अरेंज कर लेते हो, तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, कोई भी इशू नहीं होगा। तो आज इस फर्स्ट पार्ट में हमने मनु के फर्स्ट पार्ट में हमने कई सारी बातें की और सेकंड पार्ट में हमें कई सारे टॉपिक्स को पढ़ना है, जैसे कि सोशल लॉज को पढ़ना है, कॉन्सेप्ट ऑफ जो जस्टिस है उसको पढ़ना है। तो कई कई सारी बातें हमें सेकंड लेक्चर में भी करनी है, लेकिन इस फर्स्ट लेक्चर से कई सारी बातें आपकी क्लियर हुई होंगी। और इस फर्स्ट लेक्चर के द्वारा जो मनु है ये आप समझ गए कि मनु कौन है, क्या है, कैसे मनु को आप समझ गए। अब मनु ने क्या-क्या बातें कही हैं समाज के बारे में, क्या नियम बत-, बताए हैं, इनके बारे में हमें पढ़ना है और नेक्स्ट लेक्चर में हम उनको भी कवर कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.